नमस्कार दोस्तों, study with gyan prakash में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। तो आइए स्टार्ट करते हैं 28 जून के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022, international day against drug abuse and illicit trafficking 2022, ये अभी हाल ही में मनाया गया है। कब मनाया गया? इसे मनाया गया था 26 जून को, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, इसका आयोजक कौन है? संयुक्त राष्ट्र। तो यूनाइटेड नेशन के सहयोग से इस दिवस की स्थापना हुई थी 1987 में, 1987 में। और 2022 में इसकी थीम क्या है? Addressing drug challenges in health and humanitarian crisis, यानी कि स्वास्थ्य और मानवीय संकटों में मादक द्रव्य चुनौतियों का समाधान। तो ये इसकी थीम है, याद रखना। वैसे भी जितने भी इम्पोर्टेंट डेज हैं जून महीने के, उस पर एक अलग से वीडियो मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा ताकि उसको देख सकें आप और सारी चीज़ों को एक साथ आप रिवाइज कर सकें। Open network for digital commerce 2022 ONDC 2022 नामक सहकारी परिषद बैठक की अध्यक्षता किसने की है? Open network for digital commerce 2022 बैठक की अध्यक्षता की गई है पीयूष गोयल के द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। तो फ्रेंड्स ये हैं पीयूष गोयल। और आपको बता दें कि बैठक का उद्देश्य क्या था? डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क पर वस्तुओं एवं सेवाओं के आदान प्रदान के लिए खुले नेटवर्क को बढ़ावा देना। अब ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम और अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ ने, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम और अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ, टेनिस संघ ने गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया है? तो ये तस्वीर देख रहे हैं आप, ये तस्वीर है विजय अमृतराज जी की, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। तो यह पुरस्कार उन व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने प्रशासन, पदोन्नति या शिक्षा के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेनिस में महत्वपूर्ण योगदान दिया होता है। तो याद रखना कि गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 मिला है विजय अमृतराज को, और इनका जो संबंध है वो किससे है? तो इनका जो संबंध है वो टेनिस से है, ठीक है। केंद्र सरकार द्वारा पहले राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया? ये है आपका अगला प्रश्न। राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता अवार्ड 2021 का आयोजन किया गया नई दिल्ली में, यानी कि क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है।
तो ये तस्वीर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, और आपको बता दें कि इस कार्यक्रम का आयोजन वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा किया गया था। राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता पुरस्कार यानी कि नेशनल लॉजिस्टिक्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 का उद्देश्य भारत में उन रसद प्रदाताओं को सम्मानित करना है जिन्होंने नवाचार, विविधता और प्रभावशीलता को प्रदर्शित किया है। तो इसमें जो विजेताओं की सूची है वो आपके सामने है। उद्योग उत्कृष्टता पुरस्कार किसको मिला है? Sun pharmaceutical industries limited Mumbai को। सर्वश्रेष्ठ कार्गो एयरलाइन और टर्मिनल ऑपरेटर का पुरस्कार मिला फेडेक्स एक्सप्रेस ट्रांसपोर्टेशन और supply supply chain services industries private limited को सर्वश्रेष्ठ कार्गो एयरलाइन और टर्मिनल ऑपरेटर का पुरस्कार मिला। सर्वश्रेष्ठ रोड फ्रेट सर्विस प्रोवाइडर का जो पुरस्कार है वो दिया गया है DHEL supply chain India private limited को। सर्वश्रेष्ठ रेल फ्रेट सर्विस प्रोवाइडर का अवार्ड मिला अडानी लॉजिस्टिक लिमिटेड को। सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह सेवा प्रदाता बना है डीपी वर्ल्ड। सर्वश्रेष्ठ logistics infrastructure and service provider का अवार्ड मिला अडानी लॉजिस्टिक लिमिटेड को। हालांकि यहाँ पर आपको बस मुख्य रूप से ये याद रखना है कि उद्योग उत्कृष्टता पुरस्कार किसको मिला है, तो ये मिला है सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड मुंबई को, ये याद रखना है। और एक और याद रख लेना आप कि इसका जो आयोजन था पहला था ना ये, तो राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता पुरस्कार का जो आयोजन था ये नई दिल्ली में किया गया था। आयोजन किया गया था वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा। बाकी सब चीज़ें एक बार सुन लीजिए, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में आने की संभावना बहुत कम है। ये भी सुन लीजिए कि सर्वश्रेष्ठ वेयर हाउस सेवा प्रदाता का अवार्ड मिला है भारतीय परिवहन निगम लिमिटेड यानी कि टीसीआई गुरुग्राम को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के सत्ताईसवें ट्वेंटी सेवन्थ मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं, जिनका नाम है अमजद एहतेशाम सईद। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। अमजद एहतेशाम सईद जो हैं ये हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के सत्ताईसवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। और इन्होंने किसका स्थान लिया है, तो इन्होंने स्थान लिया है मोहम्मद रफ़ीक का, जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक। और आपको पता ही है कि हिमाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं उनका नाम है राजेंद्र आर्लेकर, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने बांग्लादेश के सबसे लंबे पद्मा पुल का उद्घाटन किया है। यह पुल किस नदी पर बना है, ये प्रश्न है। तो यहाँ पर देखिए बांग्लादेश की कुछ नदियों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए पद्मा। पद्मा नदी पर बना है ये पुल और इसीलिए इसको इसको नाम भी दिया गया है पद्मा पुल। तो पद्मा नदी बांग्लादेश में गंगा की ही प्रमुख धारा है और जो गंगा है वो बांग्लादेश में पद्मा नदी के नाम से जानी जाती है। तो 25 जून को पद्मा नदी पर निर्मित पहले रेल और सड़क मार्ग परियोजना का पीएम शेख हसीना ने उद्घाटन किया है। आम बांग्लादेशी जन के बीच इसे पद्मा पुल के नाम से जाना जा रहा है। तो ये पुल जो बना है वो गंगा नदी पर बना है, ये समझिए आप। और पीएम हसीना की जो पार्टी है आवामी लीग ने इसे बांग्लादेश के सबसे बड़े सपने के तौर पर प्रचारित किया है।
3.6 अरब डॉलर की लागत से तैयार तकरीबन 6.15 किलोमीटर लंबे इस सड़क व रेल मार्ग वाले पुल से बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था में 2 से 3% की वृद्धि होने का अनुमान भी लगाया जा रहा है। लेकिन यह मार्ग भारत और बांग्लादेश के कारोबारी रिश्तों को भी नया आयाम दे सकता है, क्योंकि अब ढाका से कोलकाता की दूरी तकरीबन 3 घंटे कम हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी के नए निदेशक कौन बने हैं? तो इनका नाम है तपन कुमार डेका, यानी कि आपका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। ये हैं तपन कुमार डेका। आपको बता दें कि तपन कुमार डेका जो कि आईबी के नए निदेशक बने हैं, उन्होंने अरविंद कुमार का स्थान लिया है। बात करते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। आईबी की स्थापना होती है 1880 से 87 में, 1887 में। इसका मुख्यालय मिलेगा आपको नई दिल्ली में। फिर अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का संबंध किस राज्य से है? इसका आंसर हो जाएगा मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का जो संबंध है वो है किससे, बताइए, राजस्थान से। तो 23 जून 2022 को शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव पवन कुमार गोयल ने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की पहल पर प्रदेश में कक्षा 1 से 8वीं तक के बच्चों को मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना के तहत सप्ताह में 2 दिन दूध उपलब्ध करवाया जाएगा। और योजना के तहत राजकीय विद्यालयों में अध्ययनरत करीब 69,21,000 बच्चों को पाउडर से तैयार दूध सप्ताह में 2 दिन यानी कि मंगलवार और शुक्रवार को अवेलेबल करवाया जाएगा। इसमें भी मात्रा निर्धारित की गई है। कक्षा 1 से 5 तक के जो बच्चे हैं उनको 150 एम एल और 6 टू 8 के बच्चों को 200 एम एल जो मिल्क होगा वो दिया जाएगा। जून 2022 में भारत में आइकिया के सबसे बड़े स्टोर का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। देखिए फ्रेंड्स, आइकिया का यह चौथा स्टोर है जो कि खुला है बेंगलुरु में, लेकिन ये भारत का सबसे बड़ा स्टोर है। आइकिया जो कंपनी है स्वीडन की है और ये घरेलू फर्नीचर को बनाती है और इनके जो शोरूम होते हैं बहुत ही बड़े-बड़े होते हैं, मतलब कई किलोमीटर में होते हैं। फिलहाल ये जो शोरूम आपको मिलेगा देखने को, इसमें कुल निवेश कर रही कंपनी 3000 करोड़ रुपए की, और ये काफ़ी विस्तृत रेंज होती है इनके पास। कभी अगर आपको मौका मिले तो ज़रूर जाइएगा, आपको वहाँ पर कुछ बहुत ही अच्छा अनुभव होगा। भारत में पहली बार मूंगा की 4 नई प्रजातियाँ खोजी गई हैं। कहाँ पर खोजी गई हैं ये प्रश्न है। इसका आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मूंगा की 4 नई प्रजातियाँ पाई गई हैं। तो ये मूंगा है, आप देख सकते हैं। और आपको बता दें कि वैज्ञानिकों ने भारतीय जल क्षेत्र में पहली बार एजोकैंथेलेट मूंगों की 4 प्रजातियों का पता लगाया है। इनके नाम हैं ट्रनकेटोफ्लेबेलम क्रेसम, दूसरा है टी इनक्रिस्टेटम, तीसरा है टी एक्यूलेटम और चौथा है टी इरेगुलर। इन्हें अंडमान निकोबार द्वीप समूह के जल क्षेत्र में पाया गया है।
तो जेड एस आई यानी कि भारतीय जंतु विज्ञान सर्वेक्षण, जिसकी, जिसका हेडक्वार्टर तो कोलकाता में है और इसकी जो अध्यक्ष हैं कौन है, धृति बनर्जी हैं। तो जेड एस आई के अनुसंधानकर्ताओं ने उथले जल क्षेत्र में इन मूंगों की चार प्रजातियों का पता लगाया है। अध्ययनकर्ताओं ने कहा कि इसके पहले इन सभी चार प्रजातियों का पता जापान से लेकर फिलीपींस और ऑस्ट्रेलिया के जल क्षेत्र में चला है, जबकि केवल टी क्रेसम ऐसी प्रजाति है जिसे अदन की खाड़ी और फारस की खाड़ी समेत हिंद पश्चिम प्रशांत क्षेत्र में देखा गया था। तो फ्रेंड्स ये थे आज के प्रश्न। उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है फ्रेंड्स तब प्लीज़ आप इसे लाइक जरूर किया करें ताकि इसकी जो पहुंच है वो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो आपका मोस्ट वेलकम। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much.